Hi guys, welcome back to my channel. My name is Priya Dogra and I'm back again with another video. आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए मैं लेकर आई हूँ microsoft की तरफ से एक अपॉर्चुनिटी है जिसमें आप घर बैठे भी उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और घर बैठे भी आप काम कर सकते हैं। पूरी अपॉर्चुनिटी आपको वीडियो के अंदर बताऊंगी किस तरह से आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे, क्या एलिजिबिलिटी रखी गई है, कौन-कौन से स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं। एक चीज़ आपको पहले बता दूं कि बेनिफिट्स बहुत ही ज़्यादा हैं, सो इस अपॉर्चुनिटी को आप कम्प्लीटली वॉच कीजिएगा इस वीडियो के थ्रू, फुल वीडियो आप वॉच कीजिएगा ताकि आपको छोटी से छोटी डिटेल के बारे में पता चल सके। बाकी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट और करना चाहूँगी, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलते हैं मेन प्लेटफॉर्म की तरफ। आज का जो हमारा मेन प्लेटफॉर्म है वो है microsoft का ये career section. As you guys can see, India location के लिए, इंडिया के अंदर जो मल्टीपल लोकेशंस हैं वहाँ के लिए एक अपॉर्चुनिटी microsoft की तरफ से निकाली गई है, which is to become a silicon engineer. ये बेसिकली एक internship अपॉर्चुनिटी है। अगर हम हाईलाइट्स की बात करें तो आप देख सकते हैं, वर्क साइट की बात करते हैं सबसे पहले, अप टू 50% जो है वो आपका Work From Home रहेगा। मतलब 50% जितनी भी आपकी internship रहेगी उसमें से 50% ड्यूरेशन जो है वो आप वो घर बैठे आप अपनी कंप्लीट कर सकते हैं। अगर बात की जाए प्रोफेशन की तो हार्डवेयर इंजीनियर आप बन सकते हैं। यहाँ पे स्पेसिफिकली अगर टर्म के बारे में मैं बताऊँ तो सिलिकॉन इंजीनियरिंग आपके यहाँ पे जो है वो एज अ टाइटल आपको दिया जाने वाला है सिलिकॉन इंजीनियर का। इसके अलावा बात की जाए इस internship प्रोग्राम की, so as you guys can see Microsoft के अंदर इंटर्न्स वैसे तो हायर किए जाते हैं, जितनी भी internship अपॉर्चुनिटीज़ इनकी तरफ से निकल कर आती है जो कि बहुत सारी होती हैं, सो उसमें से इंटर्न्स को मौका दिया जाता है to work on the real world projects. इसमें microsoft की टीम के साथ आप कोलैबोरेशन में इतने अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स डेवलप करते हैं और सीखने का बहुत अच्छा आपको मौका मिलता है। क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए सो एनीबडी जो कि अपनी मास्टर डिग्री कर रहे हैं in electrical, computer engineering, computer science, ये इसी से रिलेटेड डोमेन्स में आप अगर अपनी क्वालिफिकेशन कर रहे हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एक चीज़ का और ध्यान रखिए, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स जैसे फील्ड में हैं that means आपको नॉलेज होगा सेमीकंडक्टर प्रोसेसेस का, प्रोबेबिलिटी का, स्टैटिस्टिक्स का, कंप्यूटर साइंस जैसे फील्ड में है ऊप्स कॉन्सेप्ट का आपको नॉलेज होगा। सो इसी से रिलेटेड अगर आपको काफ़ी अच्छे एक्सपीरियंस है और आपको अच्छी क्लियर अंडरस्टैंडिंग है तो आप ज़रूर से यहाँ पे अप्लाई कीजिए, because ये कुछ इसी तरह के कैंडिडेट्स ढूंढ रहे हैं जिनके पास थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है। अगर आप कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल जैसी डोमेन में अभी अपनी ग्रेजुएशन कर रहे हैं। बाकी अगर बात की जाए रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या रहेगी आपकी, तो यहाँ पे वो भी पूरा लिखा गया है कि क्या इनको चाहिए। Basically they are looking for the interns, जो भी इनकी कैड टीम है उनके अंदर इनको इंजीनियर्स की रिक्वायरमेंट है ताकि कोई भी प्रोडक्ट का सोल्यूशन बेसिकली उसका आर्किटेक्ट, उसका डिज़ाइन डेवलप करने में उनकी हेल्प कर सके। सो, यहाँ पे आप कंप्लीट डिटेल्स ले सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं हम बेनिफिट्स की। सो बेनिफिट्स ढेरों हैं, बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं। इंडस्ट्री लीडिंग हेल्थ केयर के अंदर आपको यहाँ पे मौका मिल रहा है टू वर्क। इसके अलावा एजुकेशनल रिसोर्सेज बहुत सारे होंगे, जितने भी इनके प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज हैं उसमें आपको डिस्काउंट मिल सकता है। इसके अलावा अलावा आपके पास यहाँ पे सेविंग और इन्वेस्टमेंट का भी मौका है। मटर्निटी पटर्निटी लीव्स आपको अलग से मिलेगी। इसके अलावा बहुत सारे प्रोग्राम्स इनकी तरफ से कंडक्ट होते हैं जिसमें आपको जो है वो एक्सेस मिल सकता है and you will have a good opportunity to network and connect, because Microsoft जैसी एम एन सीज़ के साथ जब भी आप काम करते हैं सो आपको इन तरह के बेनिफिट्स तो मिलते ही मिलते हैं। वो है नेटवर्किंग करने का। बहुत सारे इंडस्ट्री लीडिंग एक्सपर्ट्स के साथ आप कनेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अपने ही डोमेन के जो स्टूडेंट्स हैं, बाकी uh, जो कैंडिडेट्स रहेंगे उनके साथ भी आपको कनेक्ट करने का मौका दिया जाएगा। सो क्या करना है, आपने अप्लाई के बटन पर क्लिक कर दीजिए और आपके पास यहाँ पे साइन इन का बटन है। बस एज अ Microsoft एम्प्लॉय भी अप्लाई करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, या नॉर्मली अगर आप लिंक्डइन, गूगल, फेसबुक के साथ अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। एक बार जैसे ही आप यहाँ पे अकाउंट क्रिएट कर देंगे उसके बाद आपके पास यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म आते ही आप उसे फिल कीजिए। फिल करते ही आप यहाँ पे अपना पूरा कंप्लीट डिटेल्स भर सकते हैं। सो ये थी आपकी complete details related to this application form. बाकी आई होप आपको कोई डाउट नहीं रह गया होगा। इन केस अगर कोई डाउट रहता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। बाकी हम मिलेंगे अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, have a good day.